Hi friends, welcome back. आज मैं बात करूंगा गो फैशन का। इस स्टॉक को डिस्कस करने का रीज़न है कि आपको ये बताना, आपको ये सिखाना कि अगर आप टेक्निकल पे अपनी पकड़ रखते हैं, फंडामेंटल को समझते हैं, तो आप आसानी से किसी भी स्टॉक को सस्ते में बिल्कुल बॉटम में बाय करके उसको टॉप पे सेल करके एक अच्छा खासा पैसा बना सकते हैं। अगर आप मुझे रेगुलरली फॉलो करते हैं तो गो कलर को मैंने तेरह दिन पहले ये वीडियो बनाई थी, मेरा बॉटम बाइंग का ओवरमास तरीका जो कभी फेल नहीं होता। इसमें मैंने गो कलर का एग्जाम्पल दिया था। मैंने स्किनर पर जाकर, जैसे मैं एक बार आपको फिर से दिखा दूं कि ये है स्किनर डॉट इन और यहाँ पे आ, मैंने अपनी क्वेरी जो है सेव करके रखा है। जैसे मुझे किसी स्टॉक को ढूंढना है, डिफरेंट डिफरेंट टाइप के स्टॉक को ढूंढना है, तो मैंने यहाँ पे आ, ये जो क्वेरी है माई स्क्रीन फिफ्टी परसेंट डाउन, सस्ता और टिकाऊ मनीष सिक्सर, तो बहुत सारे यहाँ पे क्राइटेरिया मैंने डाल रखे हैं। तो मैंने ये जो है मनीष सिक्सर, ये फार्मूला का यूज करके मैंने गो कलर को आइडेंटिफाई किया था बॉटम में। अगर मैं अभी इस पर इस क्वेरी पर क्लिक करूंगा तो गो कलर इसमें दिखाई नहीं देगा, क्योंकि मेरे जब हमने गो कलर को डिस्कस किया था उसके बाद से इस स्टॉक में ना एक अच्छी खासी तेज़ी आ गई है। स्टॉक यहाँ से कम से कम दस परसेंट ऊपर आ चुका है, इसीलिए यहाँ पे गो कलर अभी नहीं आ रहा है। तो अगर आपने इस वीडियो को नहीं देखा है तो आप जाकर देखना, आपको स्विंग ट्रेडिंग के बारे में, स्टॉक सिलेक्शन के बारे में काफ़ी कुछ सीखने को मिलेगा। अब हम आते हैं इसके डेली टाइम फ्रेम के चार्ट के ऊपर और ये समझने की कोशिश करते हैं कि इस स्टॉक में इस समय क्या हो रहा है। यहाँ पे जो टेक्निकल है वो हमें क्या बता रहे हैं। देखो, मैं हमेशा बोलता हूँ कि कोई भी स्टॉक ऊपर जाएगा नीचे जाएगा, ये सबसे बेहतर तरीके से उसका चार्ट और उसका फंडामेंटल यही बताएगा। इस स्टॉक मार्केट में आपसे बड़ा कोई भी एनालिस्ट नहीं है अगर आप मार्केट को टाइम देना शुरू कर दो। अगर आप इस तरीके से काम करोगे कि हर दिन, जैसे मैं करता हूँ, यहाँ पे मल्टीपल वॉच लिस्ट हैं, ये है ट्रेडिंग व्यू और यहाँ पे मल्टीपल वॉच लिस्ट हैं, ये निफ्टी हंड्रेड, निफ्टी टू हंड्रेड, निफ्टी फाइव हंड्रेड, मैं एक एक करके इन सारे चार्ट को देखता हूँ। क्यों देखता हूँ? क्योंकि मेरा पैसा है, लॉस होगा तो मेरा लॉस होगा, हार्ड अर्न मनी है, तो मैं किसी से सुनकर किसी से पूछ कर काम नहीं करता। जब आप चार्ट के साथ टाइम दोगे, जब आप स्किनर पे टाइम दोगे, आप जिस भी प्रोफेशन में हो, अगर आप उसमें डूब के काम करोगे तो डेफिनेटली आपका पैसा बनेगा। ओके, तो हम वापस से आते हैं गो कलर के ऊपर और यहाँ पे ये समझने की कोशिश करते हैं कि यहाँ पे जो स्टॉक है वो क्या बोल रहा है। तो वापस से हम आते हैं ट्रेडिंग व्यू के ऊपर और ये डेली टाइम फ्रेम का चार्ट पैटर्न है। यहाँ पे हम चार्ट की एनालिसिस करेंगे और ये समझने की कोशिश करेंगे कि यहाँ पे हो क्या रहा है। ओके, तो आप ध्यान से देखोगे तो ये जो स्टॉक था, यहाँ से ये एक पूरा पैटर्न बना था, इसको बोलते हैं कप, या फिर ये बना था डब्लू पैटर्न। ओके, ये जो चार्ट पैटर्न है ये बुलिश चार्ट पैटर्न है। जब भी ये बनता है इसका मतलब क्या है? इसका मतलब ये है कि यहाँ से एक बड़ी तेजी आएगी और वो तेजी कितनी होगी, यानी ये पूरा डेप्थ और इसको रखना है यहाँ पे, यानी इस स्टॉक में एक बड़ी तेजी आएगी जो इसका टेक्निकल टारगेट होगा टू थाउजेंड का होगा। जब इस तरीके का पैटर्न बनता है ना, तो यहाँ पे एंट्री होनी शुरू हो जाती है किन लोगों की, जो लोग स्टॉप लॉस के साथ काम करते हैं वो लोग, या फिर रेसिस्टेंस के या फिर ब्रेकआउट के ऊपर। तो यहाँ पे स्टॉक ने ब्रेकआउट दिया नहीं, तो ऐसे केस में लोग जो रेसिस्टेंस है वहाँ पे पोजीशन बनानी शुरू करते हैं, क्योंकि ये सोचकर कि ये एक अच्छा स्टॉक है, और यहाँ पे बिजनेस अच्छा है तो डेफिनेटली ब्रेकआउट होगा और उनको बहुत जल्दी यहाँ से 35% का टारगेट मिल जाएगा। लेकिन ये जो चार्ट पैटर्न है वो हर कोई देखता है, सिर्फ मैं नहीं देखता, सिर्फ आप नहीं देखते, सिर्फ स्टॉपलॉस वाले नहीं देखते, ऑपरेटर भी देखता है, बड़े लोग भी देखते हैं। स्टॉक नीचे आना शुरू हो जाता है, जो स्टॉक एक बड़ी रैली में था रातों रात खराब हो जाता है। स्टॉक के बारे में न्यूज़ आने लगती है कि इस स्टॉक का परफॉर्मेंस खराब हो गया, जो भी हो बैड न्यूज़ निकल कर आनी शुरू हो जाएगी और स्टॉक नीचे आना शुरू हो जाएगा। और जैसे ही स्टॉक एक सर्टेन लेवल पे आएगा, जैसे अगर आप देखोगे तो ये जो है ना एक रेंज था, ओके, मैं एक बार इस चीज़ को हटा देता हूँ, ओके, ये एक रेंज में मार्क करता हूँ, इसको आप ध्यान से देखना है, ओके। तो जैसे ही स्टॉक अपने प्रीवियस सपोर्ट के जोन में आएगा, जहाँ पे स्टॉक ने सपोर्ट लिया था, जैसे यहाँ पे सपोर्ट था, रेसिस्टेंस, सपोर्ट, रेसिस्टेंस, और वापस से जैसे स्टॉक सपोर्ट में आता है ना, यहाँ पे वही स्टॉक अच्छा हो जाता है और यहाँ पे बाइंग शुरू हो जाती है। तो इस समय जो गो फैशन है एक रेंज में ट्रेड कर रहा है। अब जो चार्ट पैटर्न को समझते हैं, जो बिजनेस को समझते हैं, वो कहाँ पे बाई करेंगे? क्या वो जाकर इस 1400 के ऊपर बाई करेंगे या फिर यहाँ पे 900 पे बाई करेंगे? डेफिनेटली जो पैटर्न समझते हैं वो यहाँ पे बाई करेंगे। और मैंने भी इस स्टॉक को इधर का ही आइडेंटिफाई किया था, क्योंकि एक भी स्टॉक बॉटम में मेरे से नहीं छुपता है। क्यों? क्योंकि मैं हमेशा चार्ट पे मेहनत करता हूँ। अगर आप रोज़ 1000 चार्ट, आप रोज़ तो नहीं देख सकते हो, लेकिन जो प्रोफेशनल्स होते हैं वो देखते हैं। तो अगर आप चार्ट को देखना शुरू कर दोगे ना, तो आपसे कोई भी चार्ट बॉटम में नहीं बचेगा। ध्यान से समझना, अच्छे स्टॉक को टॉप पे हर कोई बाय करता है। जाइडस वेलनेस जब यहाँ पे आ गया है तो हर कोई इसके बारे में अच्छी अच्छी बातें करेगा, है ना। लेकिन प्रोफेशनल्स को कहाँ पे बाय करेंगे? प्रोफेशनल्स जब ये राउंडिंग बॉटम बन रहा है, इधर का इस स्टॉक को आइडेंटिफाई करेंगे। ओके, तो अगेन हम गो फैशन के चार्ट के ऊपर आते हैं और यहाँ पे यही देखते हैं। तो जो लोग चार्ट पे काम करते हैं उनको, उनके लिए सही एंट्री कहाँ पे मिलेगी? ये, ये जो रेंज है यहाँ पे उनके लिए सही एंट्री है। और फर्स्ट टारगेट क्या होगा? फर्स्ट टारगेट यहाँ से लेकर यहाँ तक ये 50% का रेंज है। तो अगर आप देखोगे कि पहले इस स्टॉक ने जून 22 में यहाँ पे सपोर्ट लिया था और रेसिस्टेंस लिया नवंबर 22 में, जून से नवंबर में 50%। यहाँ पे देखो मार्च 23 और ये है सितंबर 23, मार्च 23 से लेकर सितंबर 23 में 50%। और यहाँ पे देखो मई 24, और अगर मैं अगले छः महीना ले लूँ, मई से लेकर अगर मैं दिसंबर ही मान लेता हूँ, और दिसंबर तक अगर ये यानी अगले यहाँ से चार महीने पाँच महीने में अगर करंट मार्केट प्राइस से भी अगर ये बाईस परसेंट तेईस परसेंट आ जाता है तभी अच्छा खासा गेन है। लेकिन अगर यहाँ से अगर हम देखें तो ये फिफ्टी परसेंट है। इसीलिए मैं हमेशा बोलता हूँ कि आपको अगर सही जगह पर बाई करना है तो आपको चार्ट को फॉलो करना ही पड़ेगा और ट्रेडिंग व्यू पर मेहनत करना ही होगा। तो फिलहाल ये तो मैंने यहाँ की बात बताई। एक बार ये जो कंसोलिडेशन है, एक्चुअली ये जो ट्रेडिंग जोन में हो रहा है इसको बोलते हैं कंसोलिडेशन। एक बार ये कंसोलिडेशन जब पूरा हो जाएगा तो अगेन स्टॉक एक बड़े अप ट्रेंड की तरफ चलना शुरू हो जाएगा। तो टेक्निकल टारगेट क्या निकल के आएगा? ये पूरा जोन जो रेंज है ये, और इसको रखना है यहाँ पे। तो अगर हम देखें करंट मार्केट प्राइस से तो ये 68% है।
अब आप पूछेंगे कि मनीष भाई क्यों 68% आएगा? ओके, तो इस चीज़ को समझने के लिए हमको इसके, हमें इसके फंडामेंटल को समझना पड़ेगा। अब बिजनेस की बात करें तो यहाँ पे यूनिक बिजनेस है। जो मेरा प्रीवियस वीडियो था, ये वाला वीडियो, इसमें मैंने डिटेल में बताया था, तो आप एक बार इसको देख लेना। मैं सीधे इसके आता हूँ यहाँ पे जो इसका बिजनेस है, जो इनका रिजल्ट है। ओके, तो यहाँ पे देखो ऑपरेटिंग प्रॉफिट लगातार बढ़ रहा है, सेल लगातार बढ़ रहा है। ओके, इसके अलावा अगर आप शेयर होल्डिंग में जाओगे तो यहाँ पब्लिक के पास सिर्फ 3% होल्डिंग है, ओनली 3%। और ऐसे स्टॉक में ना जब चाहा जाए सर्किट लग सकता है, क्योंकि मैक्सिमम होल्डिंग जो है D I thirty one, F I I twelve और प्रमोटर 53। तो जब इतने स्ट्रॉन्ग हैंड्स को ये लगता है कि स्टॉक ऊपर जा सकता है और वो लोग माल लेकर बैठे हुए हैं, तो आ, मुझे तो फिलहाल कोई डाउट नहीं है कि स्टॉक ऊपर नहीं जाएगा, लेकिन आप अपना डिसीजन अपने रिस्क पर लेंगे। यहाँ पे सिर्फ ये समझना है कि क्यों कोई स्टॉक ऊपर जाता है और कैसे हम बॉटम को आइडेंटिफाई करते हैं। ये है प्रोफेशनल तरीका स्टॉक मार्केट में काम करने का। प्रोफेशनल तरीका कौन-कौन नहीं है वो आप सुन लीजिए। फ्यूचर एंड ऑप्शन करके कभी भी पैसे नहीं बनते हैं। 99%, मैं तो 99 बोलता हूँ, 99% लोग कहीं ना कहीं यहाँ पे लूजर हैं। दूसरा, पेनी स्टॉक में भी पैसे नहीं बनते। पेनी स्टॉक भी एक तरीके से गैम्बलिंग है जहाँ पे मैनिपुलेशन होता है। टॉप पे अगर आप बाई करते हो, बिना सोचे समझे आप बाई करते हो, तो आपका टाइम भी जाएगा, आपका पैसा भी नहीं बनेगा। तो ये सब चीज़ें नहीं करना है, वैसी चीज़ें करना बंद कर दो जिसमें समय वेस्ट होता है। उसके बजाय आप चार्ट पे जाओ, चार्ट को समझो, गिन के 8 से 10 चार्ट पैटर्न है, उन पर मेहनत करो, कैंडल स्टिक पर मेहनत करो, इन सारी चीज़ों को सीखो, तभी पैसे बनेंगे। सुनकर पैसे नहीं बनेंगे। और आपको ये लगता है कि अगर सोशल मीडिया पे आप सुन के पैसे बनाओगे तो ऐसा बिल्कुल भी नहीं होगा, क्योंकि कोई आपका फ्रेंड नहीं है। सबको पैसे बनाने हैं, तो आपको भी बनाने हैं, तो आपको खुद मेहनत करना पड़ेगा। Thank you so much.